आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे kashmiri स्टाइल bumchoont te maaz कैसे बना सकते हैं। Bumchoont या Quince Apple का बेस्ट टेस्ट आता है mutton के साथ, तो आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। इंग्रेडिएंट्स में हमने यूज़ किया है यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल कुकिंग के लिए, और ये ख़ास प्रोडक्ट जो है kings Birista या फ्राइड अनियन, ये आप देख सकते हैं। ये मैंने पहले यूज़ किया कुछ दिन, उसके बाद मैं आपको इसका रिव्यू दे रही हूँ। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल अनियन है, इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव या कुछ भी एडिक्टिव ऐड नहीं किया गया है। इनको प्रॉपरली अनियंस को फ्राई किया गया है गोल्डन कलर लाने तक वेजिटेबल ऑयल में। ये देखिए, आपको क्रिस्प इसका दिखाऊंगी। ये आपको अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या कश्मीर में मार्केट्स में भी अवेलेबल मिलेगा, या kings की अपनी ऑनलाइन साइट पे भी मिलेगा, जिसका लिंक मैं दूंगी। आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी है ये। मैं इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी आपको हाथ से। तो ये देखिए, जो क्रिस्पी फ्राइड अनियन है, इनको आप किसी भी वेज रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। आपकी रेसिपी में टाइम कंजर्व हो जाएगा, आपको फ्राई नहीं करने पड़ेंगे अनियंस, तो फ्राई करके ही आपको मिलेंगे, तो रेसिपी जल्दी बन जाएगी आपकी। हमने यहाँ पे bumchoont लिया है एक किलो और mutton एक किलो। Bumchoont को अच्छे से पील किया है। जो मीट है इसको आप डालेंगे प्रेशर कुकर में, पानी से इसको कवर करेंगे, स्कम आने तक इसको पहले बॉईल करेंगे, फिर ये जो ऊपर स्कम है ये सारा रिमूव कर देंगे। फिर स्पाइसेस ऐड करेंगे, दालचीनी एक, छोटी इलायची निचल चार, क्लोव्स या लौंग तीन, बड़ी इलायची या बुडल दो, नमक टेस्ट के हिसाब से, फेनल सीड पाउडर या बादियान एक छोटी चम्मच, हल्दी या लेदर एक छोटी चम्मच, जिंजर पाउडर या शोंट आधी छोटी चम्मच। लिड से बंद करेंगे प्रेशर कुकर को और इसको तब तक कुक करेंगे जब तक नहीं सेवेंटी एटी परसेंट तक डन होगा। ये देखिए, लिड ओपन करने के बाद आप पहले चेक करेंगे मीट, अगर ये एटी परसेंट तक डन होगा तब आप इसको निकाल के स्ट्रेन करेंगे इस तरीके से। छानी में से स्ट्रेन करके आप जो ये माजरस या mutton स्टॉक है ये अलग रखेंगे और मीट को अलग कर देंगे। अब लेंगे हम इसके बाद मस्टर्ड ऑयल एक पैन में, गर्म होके स्मोक निकलने के बाद इसमें हम bumchoont जो है वो फ्राई कर देंगे। ये मैं आपको हर रेसिपी में बोल चुकी हूँ, जो ये bumchoont होते हैं या Quince Apple, इनको आपको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना होता है ताकि ये फ्राइंग में ही थोड़े से कुक हो जाए, मतलब सॉफ्ट हो जाते हैं ये। अच्छे से आप इनको प्रॉपरली फ्राई करेंगे हर साइड से और निकाल के रख देंगे किसी प्लेट या बोल पे। तो ये आप फ्राई करके रख देंगे सारे bumchoont। ये देखिए, इनको मैं टर्न कर रही हूँ। फ्राई होने के बाद निकाल के रख देंगे और फिर हम यही सेम मस्टर्ड ऑयल यूज़ करेंगे थोड़ा सा एक प्रेशर कुकर में। इसमें हम डाल देंगे कुछ स्पाइसेस, जैसे कि ज़ीरा एक छोटी चम्मच क्रश करके हाथ से, एक छोटी इलायची निचल और एक लौंग या लौंग। इन स्पाइसेस को ऐड करने के बाद गार्लिक का पेस्ट हम डालेंगे एक चम्मच, आप चाहें तो नॉर्मल गार्लिक डाल सकते हैं। फिर डाल देंगे लाल मिर्च हम इसमें, हमने इसमें वन एंड हाफ टी स्पून डेढ़ छोटी चम्मच डाला है, क्योंकि मुझे kings का यहाँ पे क्रिस्पी फ्राइड अनियन यूज़ करने हैं तो मुझे प्याज फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो फोर हंड्रेड ग्राम का पैकेट है इसमें आपको पाँच छः रेसिपीज़ आसान से बन जाएगी। ये देखिए, मैं ये फ्राइड अनियन डायरेक्टली ऐड कर रही हूँ, टाइम भी कंजर्व हो जाएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो आप भी ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा kings के फ्राइड अनियन, लिंक देख रहे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
इसको देखिए इस तरीके से मैं अब जो मिर्ची हमने डाली थी तेल पे उसमें प्याज फ्राइड ऐड कर दिए और टाइम कंजर्व हो गया तो इसलिए अब हम डायरेक्टली इसमें पानी का ऐड करेंगे। अनियन फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मीट जो हमने निकाल के रखा था एक प्लेट पे। हल्का सा मीट को भी हम करेंगे लाल मिर्च और kings के फ्राइड अनियन के साथ हल्का सा फ्राई करेंगे। ये देखिए, फिर हम इसमें डाल देंगे जो bumchoont हमने फ्राई करके रख दिए थे। ये हम सारा ऐड कर रहे हैं इसलिए अब ऑयल पे, ताकि सारे फ्लेवर जो है वो आपस में मिक्स हो जाए। लाल मिर्च वगैरह के फ्लेवर जो है वो bumchoont और मीट के साथ भी मिक्स हो जाए। तो हल्का सा ही फ्राई करेंगे। फिर डाल देंगे जो हमने mutton स्टॉक निकाल के रखा था या maaz रस, वो भी आप ऐड कर देंगे इसमें। Mutton स्टॉक ऐड करना है उतना कि ये बस bumchoont और जो ये मीट है इसको कवर करे, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं कीजिएगा। अब क्योंकि मीट ऑलरेडी 70-80% डन है, इसलिए इसको सिर्फ एक या दो विसल तक आप कुक करेंगे ताकि bumchoont भी सॉफ्ट हो जाए और मीट भी। बहुत ज़्यादा विसल्स नहीं दीजिएगा, bumchoont टूटने नहीं चाहिए। ये देखिए यहाँ पे bumchoont मैं तोड़ रही हूँ स्पून से और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट, टेंडर और टेस्टी लग रहा है। आप भी ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।